नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है आठ जून मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान जोधपुर बीकानेर की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार को कोरोना महामारी में आर्थिक संकट से जूझना पड़ रहा है। एक विभाग ऐसा भी है जिसने कोरोना काल में सरकार की झोली भर दी है। कोरोना महामारी में राजस्थान पुलिस ने सौ करोड़ रुपए से अधिक का जुर्माना वसूल कर सरकार की झोली में दिए हैं। एडिशनल कमिश्नर अजय पाल लांबा ने बताया कि जयपुर पुलिस ने पाँच करोड़ पैंतीस लाख रुपए का राजस्व सरकार को दिया है। जयपुर में पुलिस ने तीन लाख तिरानवे हजार कुल कार्रवाई की है। राजस्थान में पश्चिमी विक्षोभ का असर मंगलवार को भी जारी रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार पूर्वी राजस्थान के कोटा, उदयपुर, जयपुर व भरतपुर संभाग में मंगलवार को एक दो स्थानों पर मेघ गर्जन और तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश हो सकती है। पश्चिमी राजस्थान में बीस से तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा से धूल भरी आंधी चल सकती है। मौसम विभाग के अनुसार इसके बाद हालांकि मौसम साफ हो जाएगा, जो प्रदेश में आगामी कुछ दिनों तक शुष्क रहेगा। प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामलों में लगातार गिरावट आने के बाद आज से प्रदेश में मिनी अनलॉक टू लागू हो गया है। साथ ही नई गाइडलाइन भी आज सुबह पाँच बजे से लागू हो गई है। नई गाइडलाइन में बाजारों के साथ साथ व्यावसायिक गतिविधियों में छूट का दायरा बढ़ाया गया है। आज से बाजार भी सुबह छह से शाम के चार बजे तक खुलेंगे। बताया जा रहा है कि धीरे धीरे कोरोना पूरी तरह से कंट्रोल में होने के बाद प्रदेश में छूट का दायरा और बढ़ा दिया जाएगा। वहीं आज से प्रदेश पूरे दस घंटे अनलॉक रहेगा। जयपुर ग्रेटर महापौर सौम्या गुर्जर को निलंबित करने पर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। मंगलवार को उदयपुर में बीजेपी कार्यकर्ताओं ने राजस्थान की कांग्रेस सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर फिर से सौम्या गुर्जर की बहाली की मांग की। जिला कलेक्ट्रेट के बाहर बड़ी संख्या में भाजपा कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया। वहीं जयपुर में हुए राजनीतिक घटनाक्रम को अलोकतांत्रिक करार दिया। कोरोना वायरस से निजात दिलाकर शरीर में ऑक्सीजन सैचुरेशन को बढ़ाने में कारगर बताए जा रहे एंटीबॉडी कॉकटेल इंजेक्शन की महज एक डोज शरीर में घुसे वायरस का खात्मा कर देगी। ये दवा कैसिरिविमैब और इमदेविमैब सॉल्ट को बनाकर तैयार किया गया है। राजस्थान सरकार ने इस इंजेक्शन की खरीद कर ली है। फिलहाल छह हजार इंजेक्शन खरीदे गए हैं। इसी माह इंजेक्शन जोधपुर पहुंचने की संभावना है। हालांकि इंजेक्शन बहुत महंगा है, लेकिन राज्य सरकार मरीजों को सरकारी अस्पताल में ये इंजेक्शन निःशुल्क लगाएगी। पूरे देश में कोरोना की दूसरी लहर का प्रभाव धीमा पड़ता जा रहा है। राजस्थान में इसका असर देखने को मिला है और यहाँ भी केसों की संख्या में कमी आई है। एक्सपर्ट ने इसे लॉकडाउन का असर बताया है। साथ ही कहा कि पहली लहर की तुलना में दूसरी लहर में अधिक मौतों से जो डर बैठा, उससे लोगों ने काफी सावचेती बरती। घरों में रहकर भी बेहद सतर्क रहे और फियर फैक्टर भी इसका एक कारण माना जा रहा है। अब जितना ज्यादा टीकाकरण हो उतना ही अच्छा है।
भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने आज बीकानेर के मेडिकल कॉलेज के मुख्य लेखाकार के के गोयल को पचास हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया। उसने जैसे ही परिवादी से रुपए लिए, ए सी बी की टीम ने उसे दबोच लिया। मुख्य लेखाकार ने परिवादी के बिलों का भुगतान करने के एवज में दो प्रतिशत कमीशन मांगा था। बाद में वो एक प्रतिशत कमीशन पर सहमत हो गया। परिवादी ने मुख्य लेखाकार द्वारा रिश्वत मांगे जाने पर शिकायत की तो ए सी बी ने सत्यापन करवाया। सत्यापन में शिकायत सही पाए जाने पर लेखाकार को पकड़ने के लिए जाल बिछाया गया। जोधपुर शहर आज से दस घंटों के लिए अनलॉक हो गया। दोपहर में बाजारों में भीड़ दिखाई देने लगी। वाहनों के कारण कई सड़कें सिकुड़ी सी नजर आ रही थी। कई दुकानों पर सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां बिखरती नजर आई। पहले लॉकडाउन के दौरान दुकानों के बाहर जो गोले बनाए गए थे वे अब गायब हो चुके हैं। हरिके बैराज से काले पानी की शिकायत सामने आई है। रविवार को एक वीडियो भी जारी हुआ जिसमें हरिके बैराज से काला पानी राजस्थान की ओर आता हुआ नजर आ रहा है। नहर प्रशासन इससे मुकर रहा है। नहर प्रशासन का कहना है कि जो वीडियो वायरल हुआ है वो दो हज़ार अठारह का है। हमने हरिके बैराज से लेकर मसीता वाली हेड के बीच पता लगाया, कहीं भी काला पानी नहीं है। अतिरिक्त मुख्य अभियंता अजय शर्मा ने मुख्य अभियंता को पत्र भेजकर कहा कि नहर में काला पानी आ रहा है, लेकिन नहर विभाग की ओर से कोई सूचना नहीं मिली। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने बाड़मेर जिले की चौहटन पंचायत समिति के डेलुओं का तला ग्राम पंचायत के एल डी सी जगदीश नाथ को ढाई हजार रुपए की रिश्वत लेते पकड़ा है। ब्यूरो के डी आई जी डॉक्टर विष्णुकांत ने बताया कि आरोपी एल डी सी ने परिवादी पद्माराम और उसके भतीजे की नरेगा मजदूरी की एवज में रिश्वत मांगी थी। ट्रैप का आयोजन ब्यूरो के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रामनिवास के नेतृत्व में किया गया। सी बी एस ई और राजस्थान बोर्ड ने परीक्षाएं रद्द कर दी, लेकिन प्रदेश भर के यूनिवर्सिटी में परीक्षाओं को लेकर असमंजस बरकरार है। सरकार ने इस असमंजस को दूर करने के लिए ही एक कमेटी बनाई है ताकि ये तय हो सके कि आखिर परीक्षा का क्या पैटर्न रहे और अगर परीक्षा के हालात ना बने तो किस आधार पर स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाए। कमेटी ने तमाम विश्वविद्यालय से इस पर राय मशवरा किया तो ज्यादातर परीक्षा के पक्ष में खड़े नजर आए। यूनिवर्सिटी का कहना है कि देर से ही सही, लेकिन परीक्षा कराना जरूरी है। प्रदेश में गहलोत सरकार जयपुर ग्रेटर नगर निगम के महापौर व तीन पार्षदों के निलंबन के खिलाफ मंगलवार को जोधपुर में भाजपा द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया। भाजपा के शहर जिलाध्यक्ष देवेंद्र जोशी के नेतृत्व में किए गए इस प्रदर्शन में भाजपा पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने हाथों में तख्तियां लेकर गहलोत सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। प्रदर्शन के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं की गई। बिना मास्क लगाए ट्रेन में यात्रा करते हुए पाए जाने वाले सत्रह सौ रेल यात्रियों के विरुद्ध जोधपुर रेल मंडल ने सख्त कदम उठाए हैं। एक लाख अठहत्तर हजार रुपए जुर्माना वसूला गया है। उत्तर पश्चिम रेलवे के वरिष्ठ जनसंपर्क अधिकारी गोपाल शर्मा ने बताया कि विभिन्न रेलगाड़ियों में मई माह में सत्रह सौ यात्रियों को बिना मास्क यात्रा करते पकड़ा गया।
जोधपुर शहर में पैंतालीस वर्ष और उससे अधिक उम्र के लाभार्थियों के वैक्सीनेशन को लेकर नगर निगम दक्षिण के वार्ड संख्या छह में वैक्सीनेशन शिविर आयोजित किया गया। महापौर दक्षिण वनिता सेठ, उप महापौर किशन लड्डा ने शिविर स्थल का जायजा लिया। इस अवसर पर वार्ड पार्षद लहरा देवी भी उपस्थित थी। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण जोधपुर महानगर के सचिव रैना शर्मा ने मगरा पुंजला स्थित राजकीय संप्रेषण एवं किशोर गृह का आकस्मिक निरीक्षण किया। इस गृह में निवासरत बच्चों के रहन सहन, अन्य आवश्यक सुविधाएं और उनके खान पान एवं कोविड नाइन्टीन व ब्लैक फंगस को देखते हुए उनके स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने के निर्देश दिए गए। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।